नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। या जुडिशरी की सीरीज में हम करने जा रहे हैं habeas corpus case. बहुत फेमस जजमेंट है 1975, इसको एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवकांत शुक्ला के नाम से साइट किया जाता है। अगर आप देखेंगे इस केस में Article 21 को लिमिट कर दिया गया था, उसके इवोल्यूशन को रोक दिया गया था। इसी के चलते 42 इयर्स के बाद 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इसी जजमेंट को ओवरटर्न किया लार्जर बेंच के साथ। तो जानते हैं क्या क्या इसके फैक्ट्स रहे और ऐसा क्या हुआ जिससे सुप्रीम कोर्ट को 42 साल बाद इसे ओवरटर्न करना पड़ा। आप स्टेट जुडिशियल एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं। ये कोर्सेज Prelims Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ studyiq पे आप विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपको मेरे, अ, किसी भी वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। बात है इमरजेंसी की। 1975 26 जून, याद होगा वो दिन जिस दिन कंट्री में पहली बार नेशनल इमरजेंसी इस वाइड स्केल पे बिना कंसल्टेशन के लगाई गई थी। ठीक है, तो बिना कंसल्टेशन के सीधा प्रेसिडेंट के थ्रू, अ, इन्वोक कर दिया गया और कहा जाता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को भी नहीं पता था कि आज से इमरजेंसी लगने वाली है। कई लोगों ने सुबह रेडियो में और न्यूज़पेपर्स के थ्रू ही जाना कि 26 जून से देश में नेशनल इमरजेंसी आ चुकी है। लेकिन इससे 4 साल पहले कुछ एक ऐसा हुआ था जिसने इस केस को ट्रिगर किया। बात है 1971 के maintenance of internal security act MISA की। मीसा को इसलिए लाया गया था जिससे लोगों को फॉर सम रीजंस डिटेन किया जा सके और इमरजेंसी के टाइम में इसी मीसा का बहुत ज़्यादा डिस्प्रपोर्शनेट यूज किया गया। जितने भी इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के क्रिटिक्स थे, जो ऑपोजिशन के पॉलिटिशियंस थे जो इस मूव को क्रिटिसाइज कर रहे थे, जर्नलिस्ट थे जो क्रिटिसाइज कर रहे थे, देश भर में उनको अरेस्ट किया जा रहा था मीसा के चलते। और मीसा में रीज़न ये दिया जा रहा था कि आपके जो fundamental rights हैं वो सस्पेंडेड हैं, आप गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, आपका फ्रीडम ऑफ स्पीच सस्पेंड हो चुका है। जैसा कि आपने देखा कि आर्टिकल थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू में तब यही लिखा जाता था नेशनल इमरजेंसी के समय प्रेसिडेंट के पास 359, 358 के थ्रू राइट्स हैं कि वो fundamental rights को सस्पेंड कर सके। साथ ही साथ बात यहाँ पे right to freedom of speech की नहीं थी, right to life की थी। Article 21 को भी सस्पेंड कर दिया गया था और इसी के चलते लोग बार-बार डिटेंशन के चलते कोर्ट्स जा रहे थे। देश भर में जितने भी हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पे अलग-अलग पिटीशंस आ रही थी 226 के चलते। उन हाई कोर्ट्स में पिटीशंस में यही कहा जा रहा था कि हमारा Article 21 जो है वो मीसा ने एब्रोगेट कर दिया है, रोक दिया है, तो मीसा को आप कॉन्स्टिट्यूशनली हम इसको चैलेंज कर रहे हैं और इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहराया जाए। देश भर के हाई कोर्ट्स ने इस लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहरा दिया था। अब जब ये पिटीशंस सब क्लब होके सुप्रीम कोर्ट पहुंची तो सुप्रीम कोर्ट ने इस हाई कोर्ट की जजमेंट्स को ओवरटर्न कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि habeas corpus जो है वो मेंटेनेबल नहीं है इमरजेंसी के टाइम पे, आप आर्टिकल 32, आर्टिकल 226 में कोर्ट्स नहीं जा सकते। साथ ही साथ आपकी जो Right to Life है वो भी परमानेंट इन नेचर नहीं है, मतलब एब्सोल्यूट नहीं है।
अगर कोई नेशनल इमरजेंसी होती है, अगर कुछ ऐसा इंस्टेंस होता है तो आप कोर्ट नहीं जा सकते, कोर्ट आपके आपके राइट्स को नहीं दिलवाएगा, गवर्नमेंट आपके राइट्स को कर्टेल कर सकती है। अगर हम देखें कि शिवकांत शुक्ला थे, जबलपुर हाई कोर्ट में उन्होंने पिटीशन फाइल करी। जबलपुर हाई कोर्ट ने कहा कि आपके पास फंडामेंटल Right to Life है, आप अपनी लाइफ जी सकते हैं, आपको रिलीज कर दिया जाए। लेकिन एडीएम जबलपुर ने इन उनके रिली, उनके रिलीज होने को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में, और वहीं से इस केस का नाम एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवकांत शुक्ला पड़ गया। अब जबलपुर वर्सेस शुक्ला में कोर्ट ने सबसे पहले सिक्सटीन ए नाइन मीसा को कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड ठहराया, कहा जितने भी डिटेंशन हो रहे हैं पॉलिटिकली मोटिवेटेड नहीं है, क्योंकि अब आपके पास fundamental rights ही नहीं बचे तो फिर आप उनको यूज कैसे कर रहे हैं। तो इसीलिए अगर आप कुछ भी ऐसा कर रहे हैं जो सरकार को लग रहा है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है या लीप्स एंड बाउंड्स में नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के, तो आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा। साथ ही साथ आप 226 में हाई कोर्ट्स नहीं जा सकते क्योंकि आपकी habeas corpus की रिट तो सस्पेंडेड है, तो फिर आप हाई कोर्ट पहुंचे कैसे? जब 226 सस्पेंडेड था तो फिर आपने 21, 19, 20 मांगा कैसे? तो आइडिया यहाँ पे 20 और 21 मांगने का था, तो वो भी आपको नहीं मिलेगा। तो टेक्निकली कहा गया कोर्ट के थ्रू, अगर आप देखेंगे कोर्ट की जो मेजॉरिटी बेंच बोलती है, चार जजेस एक तरफ और एक जज एक तरफ, पांच जज की बेंच थी, फोर इज टू वन से मेजॉरिटी जजमेंट आया और कहा जाता है ये ब्लैक डे था इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री का, क्योंकि कोर्ट ने ये कह दिया कि fundamental rights एब्सोल्यूट नहीं हो सकते, आपके फ्रीडम को हम रेगुलेट करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन रेगुलेट करता है, और अगर कोई भी इमरजेंसी आएगी, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के पास या कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू पार्लियामेंट के पास एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स हैं जिससे आपके Right to Life को लिमिटेड समय के लिए कर्ब किया जा सकता है, रोका जा सकता है। तो कहा जाता है ये एक ऐसी जजमेंट थी जिसने लिबर्टी को कर्टेल किया लोगों की, Article 21 को कर्टेल किया। लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी जजेस ने एक ही जैसी बात की, चार जजेस एक तरफ थे, लेकिन एक लोन डिसेंटर कहा जाते हैं जस्टिस एच आर खन्ना, ये वही एच आर खन्ना है जो केशवानंद भारती में भी डिसेंटर थे और इन्हीं की वजह से पूरे का पूरा सिनेरियो जो है केशवानंद भारती का चेंज हो गया था। जस्टिस खन्ना ने कहा कि फंडामेंटल राइट की अगर हम बात करें और उसमें हम Right to Life की बात करें तो वो एक बेसिक राइट है, वो fundamental rights बनने से पहले भी लोगों के पास था, वो एक ह्यूमन राइट है, वो एक नेचुरल राइट है। अगर आप बाय वर्च्यू, बाय नेचर की वर्च्यू से आप आए हैं, आप ह्यूमन हैं, तो आपको तो Right to Life मिलेगा ही मिलेगा, इवन if आपका कॉन्स्टिट्यूशन वो प्रोवाइड करे या ना करे। यही कहा उन्होंने कि यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो नेचुरल राइट्स से भी बाउंडेड है। नेचुरल राइट्स ऐसे राइट्स हैं जो हर सिनेरियो में लोगों को दिए जाएंगे। जब कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था तब भी लोग जी रहे थे, तब भी उनके पास Right to Life था, तो कॉन्स्टिट्यूशन आके उनके Right to Life को कैसे कर्टेल कर सकता है? इसलिए कहा जाता है कि यहाँ पे जस्टिस एच आर खन्ना ने क्लियर कर दिया कि Article 21 और 20 को सस्पेंड नहीं किया जाना चाहिए इमरजेंसी के चलते। अब देखिए उस समय तो जजमेंट आ गई, सस्पेंडेड था, लोगों को डिटेंशन में रहना पड़ा, लोगों का रिलीज नहीं हुआ, और कहा जाता है कि इस केस में प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ पे ज़्यादा महत्व दिया गया। अभी ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ आया भी नहीं था, वो बाद में मनेका गांधी केस में आया। तो Article 21 को रीड करते समय चार जजेस ने प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ को रीड किया और यही देखा कि अगर प्रोसीजर कहता है कि डिटेन होना चाहिए और कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं मेंशन नहीं है कि Article 21 सस्पेंड नहीं हो सकता, तो फिर हम Article 21 को सस्पेंडेड मानेंगे, writ of habeas corpus को हम सस्पेंडेड मानेंगे और किसी भी तरह के fundamental rights के वायलेशन को हम एंटरटेन ही नहीं करेंगे। आपकी कोई एप्लीकेशन पिटीशन हम एंटरटेन नहीं करेंगे जब तक इमरजेंसी खत्म नहीं हो जाती। अब इसके बाद सिनेरियो कंट्री में काफ़ी ख़राब रहा। दो साल तक ये इमरजेंसी चली और इसमें आपने देखा कि लंबे समय तक लोगों के fundamental rights का वायलेशन होता रहा। कहीं ना कहीं ये जजमेंट बहुत ज़्यादा उनको वायलेट करने में, वायलेशन में हेल्पफुल रही, क्योंकि गवर्नमेंट के पास अब एक एक्स्ट्रा पावर आ गई थी कोर्ट की तरफ से भी कि लोग fundamental rights नहीं मांग सकते, ऐसा कोर्ट कह चुकी है। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में इस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई किया गया। Forty fourth amendment Janata party government लेके आती है 1978 में। वहां पे कुछ प्रॉब्लम्स को रेक्टिफाई किया गया। हमने क्या किया, Article 20 और 21 को नेवर सस्पेंडेड के मोड में डाल दिया गया, they can never be suspended. इस तरह से अमेंडमेंट किया गया कि ये दो आर्टिकल्स ऐसे हैं जो कभी सस्पेंड नहीं होंगे और अगर कुछ ऐसी इमरजेंसी फिर से कभी 352 में लगेगी तो लोग कोर्ट जा सकते हैं अपने Article 20 और 21 को मांगने के लिए। ये सिनेरियो लंबा चलता रहा। 2017 में justice Puttaswamy case, K S Puttaswamy case, जिसे राइट टू प्राइवेसी का केस भी कहा जाता है, सुप्रीम कोर्ट ने इस एडीएम जबलपुर को रिविजिट किया। जब एडीएम जबलपुर लिखा जा रहा था तो वहां पे जस्टिस चंद्रचूड़ थे और उन्हीं के बेटे डी वाई चंद्रचूड़ जो हैं वो इस नए जजमेंट में बैठे थे के एस पुट्टुस्वामी केस में, और यहाँ पे उन्होंने ही अपने डैड से, अपने फादर से डिफर होते हुए कहा कि एक लिबर्टी ऐसी चीज़ है जो कभी भी कर्टेल नहीं की जा सकती। हमारी कंट्री में ऐसे जुडिशियल डिसीजंस आए हैं जिन्होंने हमारी लिबर्टी को कर्टेल करने की कोशिश की है, लेकिन एक जुडिशरी का काम लिबर्टी बचाना होना चाहिए, लिबर्टी को कर्टेल करना नहीं होना चाहिए। इसलिए हम यहाँ पे एडीएम जबलपुर केस को ओवरटर्न करते हैं और हम कहते हैं कि एडीएम जबलपुर केस एक सीरियस फ्लॉड केस था। जुडिशरी ने उस समय प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को इग्नोर कर दिया था, साथ ही साथ ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को भी इग्नोर कर दिया था। और आज हम ये बात फिर से रीइंस्टेट करते हैं कि जितने भी राइट्स हैं ये नेचुरल लॉ के थ्रू मिलते हैं। तो कुछ ऐसे राइट्स हैं जो फंडामेंटल इन नेचर हैं, जो Right to Life है, वो मिलेंगे ही मिलेंगे, चाहे कॉन्स्टिट्यूशन उन्हें अलाउ करे या ना करे। हमारी UPSC IAS Pre cum Mains के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्लैट 50% डिस्काउंट के साथ, इन्हें आप अवेल कर सकते हैं ऐप के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू। आशा करता हूँ ये सीरीज आपको अच्छी लग रही होगी। इस तरह के और सेशंस में लाता रहूंगा, जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.